विक्सित भारत की संकल्पना को साकार करने के लिए देश भर में आधुनिक एविएशन इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्मान मोदी सरकार की कैरिंटी है माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के दूर दर्शी नेतृत्व में पिछले दस वर्षों में देश में संचालित हवाय यटों एवं हवाय यात्रियों की संख्या दोगुनी से अधिक हो गई है। भारती हवाय यटों की यात्री वहन क्षमता में भी धाई गुना बढ़ोत्री हुई है। देश में आज नए हवाय यटों का निर्मान और मौजूदा हवाय यटों का विस्तार किया जा रहा है। माननिय प्रधान मंत्री जी द्वारा आज लगभग 9,800 करोड रुपे से अधिक की लागत की 12 परियूजनाओं का लोकारपण एवं 3 परियूजनाओं का शिला नियास किया जा रहा है। लगभग 150 करोड रुपे की लागत से विक्सित उत्तर प्रदेश के 5 हवाय यट्डे अलिगड, आजमगड, चित्रकूट, मुरादाबाद तथा श्रावस्ती यात्री सेवा के लिए तैयार है। ये प्रतियेक हवाय यट्डा प्रतिवर्ष लगभग 1 लाग यात्रियों को सिवा प्रदान करने में सक्षम है। साथ ही लखनव हवाय यट्डे में 2400 करोड रुपए की लागत से नए एकिक्रित टर्मिनल भवन का विकास किया गया है। जो प्रतिवर्ष 80 लाग यात्रियों को सिवा प्रदान करने में सक्षम है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर हवाय यड्डे के राजमाता विजया राजे सिंध्या टर्मिनल एवं जबलपुर हवाय यड्डे के नए टर्मिनल भवनों का विकास लगभग 912 करोड रुपए की लागत से किया गया है। महराष्ट्र के पुरे एवं कोलह पुर हवाय यड्डों में लगभग 750 करोड रुपए की लागत से नए टर्मिनल भवनों का निर्मान किया गया है। इसके साथ ही माननिय प्रथानमंत्री जी द्वारा आज 900 करोड रुपए से अधिक की लागत से आंध्रुप्रदेश के कडपा तथा करनाटक के हुबली एवं बेलगावी हवाय यड्डों के नए टर्मिनल भवनों की परियोजनाओं का शिला न्यास भी किया जा रहा है। इन हवाय यड्डों से प्रती वर्ष 95 लाग यात्रियों को सीवा प्रदान करने की क्षमता में बढ़ोत्री होगी। इन परियोजनाओं से हवाय संपर्कता बेहतर होगी। परियट्रकों को उन्नत यात्री सुविधाओं का लाब मिलेगा। तथा क्षेत्र के उद्योग एवं अर्थ व्यवस्था को नई गती मिलेगी। जो माननिय प्रधान मंतरी के विक्सत भारत के संकल्प को साकार करने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम होगा।